Hello everyone, CIVILS ONLY में आपका स्वागत है। आज के इस video में हम लोग BUDGET से रिलेटेड Important MCQs discuss करेंगे। इसमें यहाँ पे जितने भी BUDGET से MCQs बन सकते हैं वो यहाँ सारे कवर किए जाएंगे और इसे दो पार्ट में डिस्कस करेंगे। आज हम पहला पार्ट डिस्कस करेंगे, नेक्स्ट video में अगला पार्ट डिस्कस कर लेंगे। और इकोनॉमिक सर्वे के Important MCQs already discuss किए जा चुके हैं, जिस किसी ने भी उसका video नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। ये दोनों videos MCQs, अ, इकोनॉमिक सर्वे के और BUDGET के ना सिर्फ State PCS या वनडे एग्जाम्स के लिए बहुत ही Important है, बल्कि UPSC के लिए भी वेरी Important है ये। और इसमें, अ, हर लेवल के क्वेश्चंस कवर किए जाएंगे। और साथ ही अगर आप लोग बिहार PCS, उत्तर प्रदेश या उत्तराखंड PCS की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो CIVILS ONLY की तरफ से एक Crash Course चलाया जा रहा है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। साथ ही यहाँ पे मंथली करंट अफेयर की वीडियोस भी उपलब्ध कराई जा रही है, जो हिंदी इंग्लिश दोनों में है, और आप उस, आपको उसका फ्री पीडीएफ भी मिलेगा डुअल लैंग्वेज में। तो चलिए आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, इस वर्ष का BUDGET चार स्तंभों पर आधारित है, निम्नलिखित में से कौन सा एक उसमें शामिल नहीं है? ऑप्शंस हैं पीएम गति शक्ति, असंगठित को संगठित करना, समावेशी विकास या फिर निवेश का वित्त पोषण करना। इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, असंगठित को संगठित करना इनमें शामिल नहीं है। तो देखते हैं इस वर्ष का BUDGET के चारों, अ, स्तंभ क्या-क्या हैं। पीएम गति शक्ति है, समावेशी विकास, उत्पादकता बढ़ाना एवं निवेश, उभरते अवसर, ऊर्जा के स्वरूप में बदलाव, जलवायु कार्रवाई और फोर्थ है निवेश का वित्त पोषण। ये चार स्तंभ हैं, फोर पिलर्स हैं हमारे BUDGET के इस वर्ष के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चालू वर्ष में संशोधित राजकोषीय घाटा कितना अनुमानित किया गया है? ऑप्शंस हैं seven percent, ten percent, six point nine percent या फिर एट पॉइंट टू परसेंट। इसका राइट आंसर है option C, six point nine percent. देखिए यहाँ पे आप ग्राफ में देख सकते हैं, जो 2020-21 का एक्चुअल फिजिकल डेफिसिट यानी राजकोषीय घाटा है वो 9.2% है। फिर जो 2021-22 का BUDGET एस्टिमेट है फिजिकल डेफिसिट का वो 6.8% है। ओके, फिर 2021-22 का रिवाइज्ड फिजिकल डेफिसिट 6.9% है और 2022-23 का फिजिकल डेफिसिट का BUDGET एस्टिमेट यहाँ पे 6.4 दर्शाया गया है, ये देख सकते हैं आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कितने क्षेत्रों को उत्पादकता आधारित प्रोत्साहन यानी पीएलआई से जोड़ा गया है? ऑप्शंस हैं 14 सेक्टर्स को, 12 सेक्टर्स को, 10 सेक्टर्स को या फिर 9 सेक्टर्स को। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, टोटल 14 सेक्टर्स को यहाँ पे जोड़ा गया है पीएलआई से।
वित्त मंत्री ने अपने बजट भाषण में बताया कि आत्मनिर्भर भारत विजन को साकार करने के लिए टोटल चौदह सेक्टरों में दिए जा रहे उत्पादकता आधारित प्रोत्साहन पर व्यापक अनुकूल प्रतिक्रिया हुई है, जिनमें साठ लाख नए रोजगारों को भी सृजित करने के साथ साथ अगले पाँच वर्षों के दौरान अतिरिक्त उत्पादन करने का भी क्षमता है। पीएलआई यानी प्रोडक्टिविटी लिंक्ड इंसेंटिव कंपनियों को अपने उत्पाद को बढ़ावा देने के लिए दिया जाने वाला प्रोत्साहन या छूट होता है। ये टैक्स रिबेट्स, इंपोर्ट और एक्सपोर्ट ड्यूटी कंसेशंस इत्यादि के रूप में दिया जाता है। सामान्य तौर पर पीएलआई योजना का लाभ अंतिम उपभोक्ताओं को कम कीमतों के रूप में दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीएम डिवाइन पहल के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, यह भारत के बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों से संबंधित है। दूसरा है, इसका उद्देश्य महिलाओं की आजीविका को बढ़ाना है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है या फिर है? ऑप्शन ए या केवल दो, या एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक ना तो दो। तो इसका केवल दो, दूसरा कथन सही है कि इसका उद्देश्य महिलाओं की आजीविका को बढ़ाना है। 2022-23 के बजट के अंतर्गत यह घोषणा की गई है कि उत्तर पूर्व परिषद के माध्यम से पीएम डिवाइन, जिसका फुल फॉर्म है prime minister's development initiative for north east, यानी कि हिंदी में उत्तर पूर्व प्रधानमंत्री विकास पहल नामक एक नई योजना चलाई जाएगी। इससे पीएम शक्ति की, पीएम गति शक्ति की भावना के अनुरूप उत्तर पूर्व की ज़रूरतों के मुताबिक बुनियादी सुविधाओं और सामाजिक विकास की परियोजनाओं के लिए एक वित्त पोषण प्रदान किया जा सकेगा, जिसके लिए 1500 करोड़ रुपए का प्रारंभिक आवंटन भी किया जा रहा है, जिससे विभिन्न क्षेत्रों में कमियों की भरपाई करते हुए युवाओं एवं महिलाओं के लिए आजीविका से जुड़ी गतिविधियाँ चलाई जाएँगी। चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीएम गति शक्ति योजना के माध्यम से आर्थिक विकास और सतत विकास के उद्देश्य से परिवर्तनकारी दृष्टिकोण के लिए 2022-23 के बजट के अंतर्गत कितने क्षेत्रों पर ध्यान केंद्रित किया गया है? ऑप्शंस हैं दो, पाँच, आठ पे या फिर सात क्षेत्रों पे। तो इसका ऑप्शन डी ही राइट आंसर है। टोटल सात क्षेत्रों पर ध्यान केंद्रित किया गया है। अच्छा, जो यहाँ पे पीएम गति शक्ति योजना है, इसके बारे में CIVILS ONLY के video में गवर्नमेंट स्कीम की सीरीज में बहुत अच्छे से डिस्कस किया गया है, तो आप उस सीरीज को जाके फॉलो कर सकते हैं और देख सकते हैं। इस योजना उसमें सारी इंपॉर्टेंट स्कीम्स कवर की गई हैं 2021 की। पीएम गति शक्ति योजना भी आप वहाँ पे विस्तृत रूप से समझ सकते हैं।
इस क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। वित्त मंत्री ने पीएम गति शक्ति के बारे में विस्तार से बताते हुए कहा कि यह आर्थिक विकास, सतत विकास के लिए एक रूपांत का रूपांतरकारी दृष्टिकोण है और इस दृष्टिकोण को सात इंजनों या फिर क्षेत्रों यथा सड़कों, रेलवे, हवाई अड्डों, बंदरगाहों, जन परिवहन, जल मार्गों और लॉजिस्टिक्स संबंधी अवसंरचना को तीव्रता से गति मिल रही है। अगले प्रश्न पे देखते हैं। 2022-23 के बजट के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा या फिर से कथन सही नहीं है या फिर है? पहला है, वित्तीय समावेशन को सक्षम बनाने के लिए 2022 में 100 प्रतिशत डाकघरों को कोर बैंकिंग प्रणाली के अंतर्गत कवर किया जाएगा। दूसरा है, चयनित अनुसूचित वाणिज्यिक बैंकों द्वारा देश के प्रत्येक राज्य में सभी जिलों में डिजिटल बैंकिंग इकाइयाँ डीबीयू स्थापित की जाएँगी। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनना है आपको। पहला ए ऑप्शन है केवल एक, बी है केवल दो, सी एक और दो दोनों, और डी है ना तो एक ना फिर दो। इसका बी ऑप्शन ही सही होगा, इसमें केवल दूसरा कथन सही है। एक देख लेते हैं एक्सप्लेनेशन। इस वर्ष के बजट के अनुसार 2022 में शत प्रतिशत one point one point five lakh डाकघरों में कोर बैंकिंग सिस्टम चालू हो जाएगा, जिससे वित्तीय समावेशन संभव हो सकेगा और 11 net banking, mobile banking, ATM के माध्यम से अपना खाता देखा जा सकेगा। और डाकघर के खाते से बैंक खाते के बीच का धन ऑनलाइन ट्रांसफ़र भी हो सकेगा। इससे विशेष तौर पर ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले किसानों और वरिष्ठ नागरिकों के लिए इंटर ऑपरेबिलिटी और वित्तीय समावेशन की सुविधा उपलब्ध हो सकेगी। और देश की स्वतंत्रता के 75 वर्ष का उत्सव मनाने के लिए सरकार ने अनुसूचित वाणिज्यिक बैंकों के द्वारा देश के 75 जिलों में 75 डिजिटल बैंकिंग यूनिटों की भी स्थापना का प्रस्ताव किया है। इसका यह उद्देश्य सुनिश्चित करता सुनिश्चित करता है कि उपभोक्ता अनुकूल तरीके से देश के सभी हिस्सों तक डिजिटल बैंकिंग की पहुँच कायम हो सके। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। कवच शब्द किसे संदर्भित करता है? ऑप्शंस है रेल के लिए सुरक्षा संबंधी प्रौद्योगिकी, महिला सुरक्षा योजना, सेना के लिए सुरक्षा से संबंधित प्रौद्योगिकी या फिर बाल सुरक्षा प्रौद्योगिकी। इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, रेल के लिए सुरक्षा संबंधी प्रौद्योगिकी। आत्मनिर्भर भारत के अंतर्गत वर्ष 2022-23 में 2000 किलोमीटर लंबे नेटवर्क को कवच के अंतर्गत लाया जाएगा, जो कि सुरक्षा और क्षमता वर्धन के लिए स्वदेशी विश्व स्तरीय प्रौद्योगिकी है।
ये कवच तकनीकी जो है एक स्वदेशी तकनीकी है। इसकी मदद से रेल की गति में सुधार और दुर्घटनाओं पर कंट्रोल किया जा सकेगा। इससे यात्रियों की सुविधा और सुरक्षा की दृष्टि से काफ़ी मददगार साबित हो सकती है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसान ड्रोन निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में सहायक होगा? ऑप्शन है, फसल आकलन, भूमि रिकॉर्डों का डिजिटलीकरण, कीटनाशकों का छिड़काव या फिर उपर्युक्त सभी। तो इसका राइट आंसर है यही ऑप्शन डी। ये तीनों हैं किसान ड्रोन के किसान ड्रोन जो इन तीनों क्षेत्रों में सहायक होगा। वित्त मंत्री ने कृषि क्षेत्र का उल्लेख करते हुए कहा कि देश भर में रसायन मुक्त प्राकृतिक खेती को बढ़ावा दिया जाएगा। इसके अंतर्गत प्रथम चरण में गंगा नदी के किनारे पाँच किलोमीटर चौड़े कॉरिडोर में स्थित किसानों की भूमि पर ध्यान केंद्रित किया जाएगा। उसके बाद फसल आकलन, भूमि रिकॉर्डों का डिजिटलीकरण और कीटनाशकों एवं पोषक तत्वों के छिड़काव के लिए किसान ड्रोन के उपयोग को बढ़ावा दिया जाएगा। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस वर्ष को बाजरा का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया है? ऑप्शंस है वर्ष 2022, 2025, 2023 या फिर 2030। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, 2023 को बाजरा का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया है। संयुक्त राष्ट्र ने पिछले वर्ष भारत की पहल पर 2023 को बाजरे का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष या अंतर्राष्ट्रीय कदन्न वर्ष इसको कहा जाता है बाजरे को, घोषित करने का प्रस्ताव स्वीकार किया था। इसीलिए सरकार ने कटाई के उपरांत मूल्यवर्धन के साथ साथ घरेलू खपत बढ़ाने, देश विदेश में बाजरा उत्पादों की ब्रांडिंग करने को पूर्ण सहयोग देने की भी घोषणा की है। तो 2023 को संयुक्त राष्ट्र द्वारा बाजरे का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष। चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है C G T M S E scheme और आर ए एम पी कार्यक्रम निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? ऑप्शंस है बी पी एल कैटेगरी, अल्पसंख्यक वर्ग, असंगठित श्रमिक वर्ग या फिर एम एस एम ई से। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, एमएसएमई से संबंधित है। वित्त मंत्री ने अपने भाषण में कहा कि आवश्यक धनराशि मुहैया कराकर सूक्ष्म एवं लघु उद्यमों के लिए ऋण गारंटी ट्रस्ट योजना में संशोधन किया जाएगा, जिससे एम ई एमएसएमई इकाइयों को दो लाख करोड़ रुपए का अतिरिक्त ऋण सुलभ होगा और साथ ही रोजगार के अवसर भी बढ़ेंगे। इसके साथ ही उन्होंने बताया कि अगले पाँच वर्षों में छः हज़ार करोड़ रुपए के परिव्यय के साथ साथ वर्धन एवं त्वरण एमएसएमई प्रदर्शन ये आर ए एम पी कार्यक्रम भी शुरू किया जाएगा, ताकि एमएसएमई सेक्टर को और भी अधिक मजबूत और प्रतिस्पर्धी के साथ साथ प्रभावकारी भी बनाया जा सके। तो बजट से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में आज हमने पहले पार्ट में कुछ इंपॉर्टेंट MCQs को कवर किया। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। Thank you.